भारत ने चीन पर आरोप लगाया है कि वो फिर से नियंत्रण रेखा को पार करने और भारतीय सेना को उकसाने का काम कर रहा है और उल्टा भारत पर शांति भंग करने का आरोप लगा रहा है। भारत ने चीन पर आरोप लगाया है कि वो फिर से नियंत्रण रेखा को पार करने और भारतीय सेना को उकसाने का काम कर रहा है और उल्टा भारत पर शांति भंग करने का आरोप लगा रहा है। भारतीय सेना ने एक वक्तव्य जारी कर कहा कि 7 सितंबर 2020 को चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने वास्तविक नियंत्रण रेखा के अंदर भारत की सीमा में घुसने की कोशिश की। जब उन्हें आगे आने से रोका गया तो उन्होंने डराने के लिए गोलियां चलाई। हालांकि भारतीय सैनिकों ने पूरा संयम दिखाया और जिम्मेदार तरीके से पेश आए। इस बीच रक्षा मंत्रालय ने एक वक्तव्य जारी कर कहा कि जहां एक तरफ भारत वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तनाव कम करने के लिए वचनबद्ध है, वहीं दूसरी तरफ चीन उकसाने की कार्रवाई करता रहता है। इससे पहले चीन ने भारत पर उकसाने की कार्रवाई करने का इल्जाम लगाया था। इस पर भारत के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि भारतीय सेना ने किसी भी स्थिति में वास्तविक नियंत्रण रेखा को नहीं लांघा, न ही फायरिंग या कोई और आक्रामक कार्रवाई की। हालांकि PLA सैन्य, कूटनीतिक और राजनीतिक स्तर पर चल रही बातचीत की अनदेखी करते हुए समझौतों को तोड़ रहा है और आक्रामक चालें चल रहा है। भारतीय सेना शांति बनाए रखने के लिए वचनबद्ध है, लेकिन वो किसी भी कीमत पर भारत की एकता और संप्रभुता को बनाए रखेगी। वेस्टर्न थिएटर कमांड का वक्तव्य उनके घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय श्रोताओं को गुमराह करने के लिए है। Bureau report, Rajya Sabha TV.